हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। तो आज आपके लिए हम एक और property लेके आए हैं जो कि हमारी phase 2 में है, D L F phase two में, और तीन सौ gaj में है। नीचे से तीनों Floors Available हैं। बहुत शानदार कंस्ट्रक्शन है एंड builder floor आप देखेंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा। एंड बारह मीटर रोड पे है, साउथ ईस्ट फेसिंग है, ए प्लस property है एंड फोर बी एच के है। एंड काम भी मतलब जेन्युइनली builder ने जो है बहुत अच्छा करवाया हुआ है। तो चलिए आज की property आपको दिखाता हूँ, पर आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ अगर आपको वीडियो पसंद आती है या हमारा काम पसंद आता है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए एंड और लोगों के साथ जो हमारे चैनल को शेयर कीजिए। तो चलिए आज की property अब मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए हमारी जो है बिल्डिंग की फ्रंट एलिवेशन आ जाती है और आपको दिखा देता हूँ। इस साइड पे हमारी बारह मीटर रोड आ जाती है। गेट पे कुछ ऐसी डार्क ग्रेइश कलर की जो है लोहे की फिनिश आ जाती है। एंड यहाँ पे देखिए आपको हॉक विजन का यहाँ पे सिक्योरिटी डोर फोन कैमरा मिलता है। Beautiful elevation. तो चलिए पार्किंग में एंटर कर लिया हमने। ये देखिए।
मतलब घर में कहीं कमी नहीं है, बिल्कुल छोटी सी भी कमी नहीं मिलेगी आपको, इतना बढ़िया काम करवाया हुआ है। ये देखिए पूरी पार्किंग में ये सीलिंग में एल ई डी लाइटिंग है और ये बाकी भी ऑन करता हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी लाइटिंग की हुई है। रात के टाइम पार्किंग भी इतनी शानदार लगेगी इसकी। तो ये पूरी हमारी पार्किंग स्पेस आ जाती है सारे में। और अब मैं आपको पीछे का एरिया दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको ये कॉब लाइट मिल जाती है, लाइट ऑन करके दिखाता हूँ, ये देखिए। और ये हमारा जो है बैकयार्ड आ जाता है। और इस साइड पे चलते हैं तो हमारे सर्वेंट रूम और उनका वॉशरूम आ जाता है। ये देखिए वॉशरूम, और ये हर एक floor के सर्वेंट रूम्स आ जाते हैं। इस साइड पे हमारे मीटर आ जाते हैं। तो ये मैंने जो आपको स्टिल्ट एरिया पूरा दिखा दिया है यहाँ पे। अब मैं आपको जो है हमारी लिफ्ट लॉबी एरिया में एंट्री करवाता हूँ। सबसे पहली चीज़ दिखाऊंगा आपको, एक सेकेंड। ये गेट मैंने इसीलिए ही बंद किया है। ये देखिए कितना बड़ा गेट लगाया हुआ है ना यहाँ पे, बहुत शानदार लग रहा है। बहुत बड़े साइज़ में है गेट और काफ़ी हैवी है, बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है। नीचे आपको यहाँ पे टोटल इटालियन मार्बल फ्लोरिंग मिल जाती है और शिंडलर की लिफ्ट मिल जाती है। एंड इस साइड पे देखिए पूरी बड़ी सी विंडो मिल जाती है यहाँ पे। यहाँ पे लोहे की रेलिंग मिल जाती है एंड ये लाइटिंग मिल जाती है स्टेयरकेस में। एंड ये हमारी इस साइड पे लिफ्ट आ जाती है। ये देखिए शिंडलर की लिफ्ट, जैसा कि मैंने बताया। तो ये थी हमारी लिफ्ट। अब मैं आपको जो है स्टेयरकेस से हमारे अपर ग्राउंड floor पे लेके चलता हूँ। वही floor दिखाने वाला हूँ। वॉल पे देखिए कि ये कुछ ऐसी फिनिश मिल जाती है। यहाँ पे डिज़ाइनर लाइट मिल जाती है। यहाँ पे हमारी जो है नीचे लिफ्ट लॉबी एरिया आ जाता है। और ये देखिए कुछ ऐसी फिनिश हमें लिफ्ट लॉबी की वॉल पे मिल जाती है, लिफ्ट की जो चारों तरफ से हमारी वॉल है। And this is a beautiful home now. सबसे पहली चीज़ मैं जो दिखाता हूँ, येल का लॉक मिल जाता है आपको यहाँ पे। इसको गेट को आप देखेंगे तो काफ़ी हैवी गेट है, तो इसे बंद कर देते हैं। और अब मैं आपको हाउस टूर शुरू करवाता हूँ। यहाँ पे आपको मैंने जो नीचे डोर फोन कैमरा दिखाया था उसकी स्क्रीन मिल जाती है।
एंड ये देखिए, यहाँ से ही शुरुआत करते हैं। बहुत शानदार लग रहा है ये, मतलब मैं कैमरा में जो ब्यूटी है ना इस floor की वो दिखा नहीं पा रहा हूँ। ये देखिए नीचे पूरी इटालियन मार्बल फ्लोरिंग है, सामने की वॉल पे इतनी शानदार फिनिश है। ये हमारा बेसिकली यहाँ पे डाइनिंग एरिया आ जाएगा और यहाँ पे ड्राइंग एरिया आ जाएगा। एंड यहाँ पे शैंडलियर मिल जाता है, इस साइड पे ए सी मिल जाता है। और ये देखिए ग्लास की फिनिश इस पे वॉल पे मिल जाती है, यहाँ पे यहाँ पे वुडन की फिनिश मिल जाती है। और इस साइड पे भी एक ए सी मिल जाता है। एल ई डी लाइटिंग देखिए, दो दो अंदर बाहर फॉल सीलिंग में मिल जाती है एल ई डी लाइटिंग। एंड ये देखिए इस वॉल पे यहाँ पे दो डिज़ाइनर लाइट्स मिल जाती हैं एंड बहुत शानदार सी फिनिश दी हुई है वॉल पे। इस साइड पे हमारी फ्रंट बालकनी आ जाती है और एल्यूमिनियम के गेट्स मिल जाते हैं आपको यहाँ पे। एंड ये देखिए काफ़ी शांत एरिया है। एंड ऊपर ये देखिए आपको क्लैडिंग मिल जाती है यहाँ पे सीलिंग में, और कुछ ऐसी फिनिश वॉल पे मिल जाती है जो स्टेयरकेस में मैंने आपको दिखाई थी। इस साइड पे आपको टैप मिल जाती है। तो ये थी हमारी फ्रंट बालकनी। इस floor की ना मेरे को मतलब एंटर करते ही फील एकदम अलग आ रही है। और अब मैं आपको जो है इस साइड पे हमारा पाउडर रूम दिखा देता हूँ। ऑल ब्लैक फिनिश में मिलेगा यहाँ पे। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, कूलर की फिटिंग मिलेगी ये देखिए, और एल ई डी लाइटिंग मिल जाती है। ये देखिए पूरे मिरर में कुछ ऐसी फिनिश वॉल पे मिल जाती है ब्लैक टाइल्स की, और नीचे स्टोरेज स्पेस मिल जाती है आपको। तो ये था हमारा पाउडर रूम। अब मैं आपको हमारी किचन दिखा देता हूँ इस साइड पे। ये देखिए, ये आपको जो है टोटली प्योर वाइट में आपको पूरी किचन मिलेगी एंड काफ़ी क्लासी लग रही है। इस साइड पे हमें फ्रिज की स्पेस मिल जाती है। और मैं आपको ये दिखाता हूँ, देखिए पूरी वाइट फिनिश मिल जाएगी आपको किचन में। एंड यहाँ पे अप्लायंसेस की बात करें तो फैबर, फैबर और यहाँ पे भी आपकी चिमनी फैबर की और हॉब भी फैबर का। मतलब काफ़ी अच्छा लग रहा है ये जो वाइट कलर का जो इनने किचन में मतलब मॉड्यूलर किचन जो दिया हमारी हेटेक की सारी फिटिंग मिल जाएगी। और ये मैं स्टोरेज स्पेस भी खोल के दिखा देता हूँ सारी।
और यहाँ पे शटर मिल जाता है आपको। ये भी हमारी स्टोरेज स्पेस ही है। बाकी ब्लैक कलर की फिनिश मिल जाती है स्लैब पे। यहाँ पे डबल बॉल सिंक आ जाता है हमारा। और इसे मैं खोल के एक सेकेंड दिखा देता हूँ इसके अंदर। ये देखिए अंदर गीज़र मिल जाता है इसमें आपको। और बाकी की स्टोरेज स्पेस यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। ये डिश वॉशर के लिए स्पेस दी हुई है यहाँ पे। और इस साइड पे हमारी जो है बालकनी मैंने आपको दिखा ही दी थी। और इसके अलावा मैं दिखा दूँ यहाँ पे ये देखिए एल ई डी लाइटिंग मिल जाती है पूरे में। तो ये थी हमारी किचन। अब मैं आपको जो है हमारा पहला बेडरूम दिखा देता हूँ इस साइड पे। ये बेसिकली हमारा मास्टर बेडरूम है। शानदार फील है इसमें भी। हमारा नीचे इटालियन मार्बल फ्लोरिंग आ जाती है, वुडन की फिनिश आ जाती है। ये देखिए कुछ ऐसे डिज़ाइंस मिल जाते हैं और एल ई डी लाइटिंग मिल जाती है। और अगर इसे देखिए दूर से देखेंगे ना, बहुत शानदार लग रहा है। ये हमारा बेड का सिराना है बेसिकली। और इस साइड पे आपको ए सी की फिटिंग मिल जाती है। एंड इस साइड की बालकनी जो है मैं आपको दिखा ही चुका हूँ, एल्यूमिनियम के गेट्स मिल जाते हैं। और बाकी इस साइड पे अब जो है हमारा वॉशरूम आ जाता है। ये वॉशरूम आपको पसंद आने वाला है, मैं आपको दिखाऊंगा जब। ये देखिए सबसे पहले जो है मैं इसे गेट को बंद करके आपको वार्डरोब दिखा देता हूँ। वाइट एंड ब्लैक का जो कॉम्बिनेशन किया हुआ है ना, बहुत शानदार लग रहा है। मतलब वॉशरूम में भी किचन में भी मैंने आपको दिखाया था, कम ब्लैक ज़्यादा वाइट कॉम्बिनेशन बहुत शानदार है। और ये थी हमारी वार्डरोब, एल ई डी लाइटिंग मिल जाती है वार्डरोब में अंदर आपको। एंड ये देखिए ये हमारा वॉशरूम। ये यहाँ पे वेंटिलेशन के लिए विंडो मिल जाती है आपको। और इस साइड पे पूरा बड़ा ह्यूज सा मिरर मिल जाता है आपको, ये देखिए। एंड यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ कुछ ऐसी फिनिश हमें इस पे मिल जाती है। रोका एंड कोलर की फिटिंग मिल जाती है आपको। और ये देखिए पूरे में एल ई डी लाइटिंग मिल जाती है मिरर में, बहुत ह्यूज मिरर है। और वॉल पे कुछ ऐसी वाइट कलर की फिनिश मिल जाती है आपको।
और इस साइड पे हमारा जो है ये ग्लास पार्टीशन के साथ शावर एरिया आ जाता है। एंड इसमें भी मैं एंटर करके दिखाता हूँ और आपको स्पेस देखेंगे ना, मतलब बहुत स्पेशियस है वॉशरूम, शावर एरिया भी काफ़ी बड़ा है। तो ये था हमारा वॉशरूम। अब मैं आपको हमारे सेकंड बेडरूम की तरफ लेके चलता हूँ। इस साइड पे हमारा सेकंड बेडरूम आ जाता है। ये इस साइड पे ए सी मिल जाता है, यहाँ पे आपको विंडो मिल जाती है वेंटिलेशन के लिए, शाफ्ट में खुलती है हमारी विंडो और इसे बंद कर देते हैं। बाकी इस साइड पे हमारी जो है वार्डरोब आ जाती है, ये भी खोल के दिखा देता हूँ। इसमें भी आपको एल ई डी लाइटिंग मिल जाएगी। तो ये थी हमारी वार्डरोब। अब मैं आपको इस गेट के पीछे एक सेकेंड, ये हमारा वॉशरूम आ जाता है अब यहाँ पे। एंड uh, इस साइड पे मैं आपको दिखा देता हूँ, इसमें भी आपको यहाँ पे सेम रोका एंड कोलर की फिटिंग मिल जाएगी, बाकी एल ई डी लाइटिंग मिल जाएगी एंड वॉल पे कुछ ऐसी फिनिश मिल जाएगी आपको। इस साइड पे ग्लास पार्टीशन आ जाएगा शावर एरिया के लिए और uh, नीचे आपको यहाँ पे स्टोरेज स्पेस मिल जाती है। तो ये था हमारा second bedroom and its washroom. तो चलिए आपको अब मैं हमारे थर्ड बेडरूम की तरफ लेके चलता हूँ। इस साइड पे हमारा थर्ड बेडरूम आ जाता है। काम में आपको कहीं से भी कमी नहीं लगेगी, मेरे को तो नहीं लगी, आप मतलब पर्सनली बताऊँ तो। इस साइड पे आपको इटालियन मार्बल फ्लोरिंग, यहाँ पे ए सी मिल जाता है, एल ई डी लाइटिंग मिल जाती है। और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ एक सेकेंड, ब्लैक कलर की ग्लास की फिनिश मिल जाती है, उसके बाद साइड में वाइट, जो कलर कॉम्बिनेशन पूरे घर में सबसे ज़्यादा चलता हुआ है वही इस बेडरूम की वॉल पे मिल जाता है आपको। एंड इस साइड पे हमारी जो है रियर बालकनी आ जाती है, ये मैं दिखाता हूँ, ये देखिए।
एंड इस साइड पे आपको जो है टैप मिल जाती है एंड एक टैप उस साइड पे मिल जाती है। बाकी ये लोहे का जाल मिल जाता है पीछे सिक्योरिटी पर्पस से, या इस पे आप प्लांटर्स रखना चाहें तो वो भी रख सकते हैं। प्राइस रहेगा इसका three thirty five middle floor and three sixty upper ground floor. ये देखिए कितनी शानदार यहाँ पे वुडन की फिनिश मिल जाएगी आपको, और कोई इसके अंदर नहीं बता सकता कि हमारा वॉशरूम एंड ड्रेसिंग एरिया है। तो इस गेट को हम बंद कर देते हैं। आपको मैं वार्डरोब खोल के दिखा देता हूँ। यहाँ पे इसके अंदर भी आपको एल ई डी लाइटिंग मिल जाएगी वार्डरोब में। काफ़ी बड़ी बड़ी वार्डरोब्स मिल जाती हैं आपको। तो इसे बंद कर देते हैं। एंड सेम वार्डरोब इस साइड पे भी मिल जाती है आपको ये। एंड इस साइड पे हमारा वॉशरूम आ जाता है। अब यहाँ पे ये देखिए सेम रोका एंड यहाँ पे आपका कूलर, वॉल पे कुछ ऐसी फिनिश मिल जाती है, एल ई डी लाइटिंग मिल जाती है मिरर में। और बाकी इस साइड पे जो हमारा ग्लास पार्टीशन शावर एरिया के लिए आ जाता है। और बाकी मतलब बहुत बड़ा स्पेस दिया हुआ है, ये जो हमारा दिया हुआ है इसे हम सेकंड मास्टर भी बोल सकते हैं इस बेडरूम को। तो ये हमारा फोर्थ एंड लास्ट बेडरूम है इस साइड पे। नीचे इटालियन मार्बल फ्लोरिंग मिल जाती है इसमें भी। वॉल पे ये देखिए कुछ डिज़ाइनर फिनिश बनी हुई है। एंड इस साइड पे ये बालकनी मैं आपको दिखा ही चुका हूँ। यहाँ पे हमारा ड्रेसिंग एरिया आ जाता है, वार्डरोब आ जाती है यहाँ पे। इसमें भी एल ई डी लाइटिंग मिल जाती है वार्डरोब में आपको, ये देखिए। एंड इस साइड पे वॉशरूम आ जाता है। यहाँ पे ये देखिए वॉल पे कुछ ऐसी फिनिश मिल जाती है आपको, सेम ब्रांड यहाँ पे दोनों, ये देखिए। एंड एल ई डी लाइटिंग मिल जाती है और ग्लास पार्टीशन के साथ शावर एरिया आ जाता है। तो मैं अपनी वीडियो जो है यहीं पे ख़त्म करता हूँ। मैंने आपको पूरी property जो है दिखा दी है, बहुत शानदार काम करवाया हुआ है, सारी डिज़ाइनर फिनिश है।
तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, हमारे चैनल को शेयर कीजिए जिनको ऐसी property की ज़रूरत है, और प्लीज़ सब्सक्राइब करे बिना ना जाए। बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं उसी चीज़ के लिए। आपकी कोई भी क्वेरी होती है तो नीचे नंबर मैंने मेंशन किया है, उस पर आप कॉल या फिर व्हाट्सएप कर सकते हैं। बाकी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए आपको क्या सबसे ज़्यादा पसंद आया। तो thank you guys, thank you so much.